दोस्तों आप सबने होट बैलून वाली वीडियो तो काफी सारी देखी होंगी और उसमें बैठने का भी काफी मन किया हो गया तो आज हम आपको ले चलते हैं दोस्तों ऐसी जगर जहां आप इस सब का मजा ले सकते हैं भीमताल उत्राखेंड का नाम तो आप सबी ने सुना ही होगा दोस्तों तो होट बैलूनिंग यहां भी सुरू हो जुकी है और यहां पर कराई जाती है तो गूगल मैप में आप सब से पहले डाल सकते हैं भीमताल या नकुचयताल तो यहां पर अगर आप हलवानी की तरफ से आएंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको मैप देखने को मिलेगा जो कि हलवानी से 35 किलोमेटर दूर है हलवानी काट गोदाम तो आप यहां वाले र माधियम से आप इसमें आ सकते हैं तो दोस्तो मैं दिखाता हूँ यहां पर किस प्रकार से होड बेर्योंग करा ही जाती है उसका पूरा वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूं क素 غ no वीडियो में आप देख सकते हैं दोस्तों कैसे फिर द्वारा यहां को गरम किया जाता है और जैसे जैसे हवा गरम होती है बैलून उपर उठने लगता है यहां वीडियो हमारे एक मित्र द्वारा सूट किया गया है जो जिनका नाम है रुहित द्रिज्वासी जो कि अभी आपको आगे देखने को भी मिलेंगे आप देख सकते हैं किस प्रकार से यहां पर होट बैलूनिंग कराई जाती है कि वीडियो में आप सब देख सकते हैं कैसे बैलून को यहां पर रस्यों को द्वारा बादा गया है काफी सारी रस्यां यहां पर नीचे को लटकती ही दिखाई दे रही है वह असल में सेफ्टी के परपस से बादी गई हैं दोस्तों काफी सारे परियेटर यहां पर आप देख सकते हैं वीडियो में जो कि बैलून भी देखना आये हुए हैं और कई लोग यहां पर अपनी बारी का इंतिजार भी कर रहे हैं इन रस्चियों की वज़े से यहां बैलून ज्यादा है तग नहीं जा सकते हैं क्योंकि इसके हैड फिक्स कर दी जाती है दोस्तों और उसके बाद इसको वापस यहीं पर उतारा जाता है तो यह सेफटी के लिए होती हैं ताकि बैलून कहीं दूर ना चला जाए यह है रोहित विजवासी जी जो की वीडियो सूट कर रहे हैं मौसम भी काफी साफ है धूब बहुत बढ़िया खिली हुई है तो काफी अच्छा मौसम है जिसमें इसका अनन्द कुछ अलगी हो जाता है तो इस प्रकार से आप यहां पर होट बैलन की सवारी कर सकते हैं और पूरे मज़े ले सकते हैं अपनी फैमिली के सांथ जाना दोस्तों भीमताल में किस तरीके से होट बैलनिंग कराई जाती है तो जब भी आपका मूड हो तो आप यहां पर आ सकते हैं धन्यवाद दोस्तों दोस्तों अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर नहीं किया है तो तुरंत करें और बैल आइकन करें